Teaching with limited resources, हम उन रिसोर्सेज का जिक्र कर रहे हैं जिनकी कमी की वजह से क्लासरूम में मैनेजमेंट इश्यूज जो हैं वो हो जाते हैं। इससे पहले भी हमने देखा कि अगर टीचर जो है वो बदस्तूर ब्लैक बोर्ड के ऊपर या चॉक बोर्ड के ऊपर लिख रही है तो उसका राब्ता जो है स्टूडेंट से मुस्तकिल मुनक़ता हो जाता है, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स क्लासरूम मैनेजमेंट इश्यूज जो हैं वो क्रिएट कर लेते हैं। इसका हमने हल जो है वो देखा था कि डिक्टोग्लॉस के ज़रिए हमने उसका हल तलाश किया था कि अगर एक बड़ी क्लासरूम है तो एक टेक्निक के ज़रिए हम जो है वो बेहतर तरीके से टीचिंग एंड लर्निंग कर सकते हैं। इसी तरह हम उसी के बारे में बात करते हुए आगे चलते हैं और ये देखते हैं कि ऐसी और कौन सी टेक्निक्स हैं जिनका इस्तेमाल करके हम एक बड़े क्लासरूम में जो टीचिंग लर्निंग मसाइल हैं उनको सॉल्व कर सकते हैं। इसमें एक जो है वो बात यह है कि आप स्टूडेंट्स को सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो सिखा दें। इसका मतलब ये है कि आप स्टूडेंट्स को ऐसे रोल असाइन कर दें जिसमें उनमें जिम्मेदारी का एहसास पैदा हो और उसके साथ साथ जो तदरीसी अमल है वो बेहतर तरीके के साथ जो है वो अदा किया जा सके। इसमें एक तरीका ये है कि आपने अगर कोई टीचिंग पॉइंट जो है डिस्कस करना है तो आप स्टूडेंट्स को ये कह सकते हैं कि वो अपने घर से जब आएं तो सोच कर आएं कि आज हमने क्लास में क्या डिस्कस करना है। इसका एक फ़ायदा तो ये है कि स्टूडेंट्स जो हैं they feel connected, they make a connection with their lives, their domestic lives as well as lives in the school और द क्लासरूम। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे जो है there is a sense of connection that takes place between the classroom life and the outside life of the of the student. अब उसमें यह है कि इसमें जो टीचिंग पॉइंट्स हैं या टॉकिंग पॉइंट्स हैं वो कोई से भी हो सकते हैं आपके सब्जेक्ट के हिसाब से। मसलन अगर आपने पोल्यूशन पे बात करनी है या एनवायरमेंटल इश्यूज पर बात करनी है तो आप स्टूडेंट से ये कह सकते हैं कि जब वो घर से आएँ तो देख कर आएँ कि उनके इर्द गिर्द के माहौल में ऐसे कौन से मसाइल हैं जिनसे पोल्यूशन या एनवायरनमेंट जो है वो माहौल जो है वो ख़राब हो रहा है। वो जब क्लास में आएंगे तो जाहिर है कि वो जब उसका जिक्र करेंगे तो फिर बाकी स्टूडेंट्स जो हैं वो भी पार्टिसिपेट करेंगे, they will also give their input. तो naturally you will build a sense of community in the classroom, which is very important. Students must understand that in a classroom it is important to build a sense of community because that gives rise to better learning. तो इस चीज़ का ख्याल करें कि जहां पर आप ये समझते हैं कि पढ़ाना जो है वो एक मुश्किल अमल है क्योंकि स्टूडेंट्स जो हैं वो अटेंशन नहीं दे रहे, वहां पर जब स्टूडेंट्स जो हैं वो ऐसे इश्यूज लेकर आएंगे जिनका ताल्लुक उनकी ज़ाती ज़िंदगी से है तो फिर उसका वो इजहार बेहतर तरीके से भी कर सकते हैं and they will show more involvement in what they say because whatever they say has a deep connection with their real lives. And then it again builds a sense of community.
in the classroom because the other students, they also give their input. इसमें एक बात तो ये है कि स्टूडेंट्स जो हैं वो automatically a sense of responsibility builds in them, क्योंकि उन्हें क्लासरूम में पार्टिसिपेट करना होता है, आपने उन पर एक जिम्मेदारी डाली है और उन्होंने वो जिम्मेदारी निभानी होती है। तो ये चीज़ जो है ये ऑटोमेटिकली स्टूडेंट्स जो हैं उनको जिम्मेदार स्टूडेंट बनाती है और इसके साथ साथ आपका जो तदरीसी अमल है वो रुकता नहीं है, वो चलता चला जाता है। हमने इसके बारे में पहले भी बात की थी कि it is important to make connections with the real lives of students. The classroom scenario, the classroom proceedings, they need to be connected to the outside world. Now this is what you call it authentic learning. So authentic learning must take place in the classroom. So it is good to encourage student responsibility. इसके अलावा एक और जो मुश्किल बात जो है वो ये होती है कि अगर टीचर जो है वो ब्लैक बोर्ड के ऊपर कुछ लिखती है या लिखता है तो पीछे बैठे हुए स्टूडेंट्स जो हैं वो उस चीज़ को नहीं देख पाते। उसका एक हल ये है कि आप जो हैं टेक्स्ट जो है वो लार्ज शीट्स के ऊपर लिख के या तो उनकी फोटोकॉपी करा लें या दो तीन शीट्स डेवलप कर लें और क्लासरूम के मुख्तलिफ कोनों में लगा दें। उसका असर ये होगा कि जो पीछे बैठे हुए स्टूडेंट्स हैं या साइड पर बैठे हुए स्टूडेंट्स हैं वो भी उस टेक्स्ट को देख पाएंगे जो इस वक्त जो है वो आपका मौजू है गुफ्तगू का। इस तरह जो सिर्फ सामने वाले स्टूडेंट्स जो हैं सिर्फ वो ही नहीं इस्तिफादा करेंगे बल्कि तमाम स्टूडेंट्स जो क्लास में बैठे हैं वो उससे मुस्तफ़ीद होंगे, क्योंकि आपने वो टेक्स्ट जो है वो क्लास के मुख्तलिफ हिस्सों में लगा दिया है और उसी के ऊपर आप बात कर रहे हैं। ये भी एक तरीका है लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ काम करने का, क्योंकि बहरहाल एक लार्ज क्लास में इतने मटेरियल्स को अरेंज करना मुश्किल काम है और इतनी रिसोर्सेज को प्रोवाइड करना मुश्किल काम है। So with the use of such resources, with the use of such techniques in the classroom, some of the problems related to resources can be solved.